स्वागत है आपका इस प्रीमियम स्ट्रैटेजी वीडियो में, जहां पे हम लोग सीखेंगे कैसे आप एक्सपायरी डेट ट्रेडिंग को मास्टर कर सकते हो मिनिमम लॉस प्रोबेबिलिटी के साथ और मैक्सिमम प्रॉफिटेबिलिटी कैसे आप निकाल सकते हो इससे। इस स्ट्रैटेजी को आपको लेना है एक्सपायरी डे के दिन सुबह साढ़े नौ बजे। मैं इस वीडियो में निफ्टी के एग्जाम्पल देके बताऊंगा, तो थर्सडे को सुबह साढ़े नौ बजे इस स्ट्रैटेजी को आपको लेना है। मार्जिन अप्रॉक्स लगेगा आपको फिफ्टी एट थाउजेंड का। इवन अगर एक्सपायरी डे में बहुत बड़ा मार्केट मूवमेंट आ जाता है तब भी आप प्रॉफिट में रहोगे, चाहे बुलिश साइड में हो चाहे बेरिश साइड में हो। अगर बहुत ज़्यादा ऊपर जाके फिर बहुत ज़्यादा नीचे आ जाए मार्केट तब भी आप प्रॉफिट में रहोगे। इस स्ट्रैटेजी को आप दूसरे इंडिसेस में भी अप्लाई कर सकते हो। जो स्ट्रैटेजी का कॉन्सेप्ट है वो सेम रहेगा, मे बी स्ट्राइक प्राइसेस थोड़ा अलग रहेगा, तो हर एक्सपायरी में आप इससे जो है इनकम जनरेट कर सकते हो। लेग्स की बात करूं, बाई करना है पहले आपको one lot call option at the money पे स्पॉट प्राइस पे, फिर बाई करना है one lot put option at the money spot price में, फिर आपको सेल करना है one lot call option fifty points out of the money जाके, और फिर आखिरी में आपको सेल करना है one lot put option fifty points out of the money जाके। तो अभी चलते हैं स्टॉक मॉक में और इसका पे ऑफ डायग्राम पहले देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग अप्रैल की अठारह तारीख की एक्सपायरी देख लेते हैं। साढ़े नौ बजे यहाँ पे जो मैं आ जाता हूँ अप्रैल एटीन को, एटीन की एक्सपायरी मैंने सेलेक्ट करके रखा है। निफ्टी में जो स्पॉट प्राइस है आपका twenty two thousand two fifty के आसपास है। तो यहाँ पे जो है एट the money पे मैंने वन लॉट बाई कर लिया पुट साइड में, और एट the money में वन लॉट कॉल साइड में बाई कर लिया। Fifty points out of the money जाके मैं यहाँ पे सेल कर देता हूँ बोथ पुट साइड में और कॉल साइड में। तो ये आपका स्ट्रेटेजी बन जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही ध्यान से कि आपको जो है लॉस जो हो सकता है वो है twenty two thousand two hundred thirteen से लेके twenty two thousand two hundred eighty six तक, मतलब अराउंड फिफ्टी पॉइंट्स की जो जोन है, इस जोन में अगर मार्केट एक्सपायरी तक रहता है तो ही आपको लॉस हो सकता है। अगर मार्केट ऊपर जाता है, मार्केट नीचे जाता है तो आपको लॉस नहीं होगा, आपको अराउंड वन पॉइंट फोर परसेंट का मैक्सिमम प्रॉफिट मिल सकता है इस स्ट्रैटेजी से। तो यहाँ पे जो है बहुत ध्यान देने वाली बात है कि आपका ब्लू लाइन आप देख सकते हो, ब्लू लाइन जो है आपको सपोर्ट कर रहा है। तो ये जो आपको लॉस होने वाला है वो at the time of expiry होने वाला है, तो आपको at the time of expiry तक वेट नहीं करना है इसमें। तो अभी जान लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। यहाँ पे आप देख सकते हो पे ऑफ डायग्राम से, तो आपको लॉस जो होगा वो पचास पॉइंट रेंज के अंदर ही होगा। अगर एक्सपायरी उसी पचास पॉइंट जोन में होता है At the time of expiry आपको लॉस होने वाला है, नहीं तो आपको लॉस नहीं होने वाला है। आपको क्या लगता है कि हर पूरे दिन मार्केट पचास पॉइंट रेंज में घूमेगा? मार्केट जब भी पचास पॉइंट से ऊपर जाएगा, पचास पॉइंट से नीचे जाएगा, आप प्रॉफिट जोन में रहोगे। तो उसी टाइम में आपको जो है प्रॉफिट बुक करना है। यही है मेन कॉन्सेप्ट स्ट्रैटेजी का। तो आप ने बहुत सारे एक्सपायरीज देखे होंगे, पर पचास पॉइंट्स के अंदर मार्केट घूमना है वो भी एक्सपायरी के दिन, ये तो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। तो आपको मौका मिलेगा, बुलिश साइड में मौका मिलेगा, आपको बेरिश साइड में मौका मिलेगा। जब भी आपको मौका मिलता है, जब भी मार्केट ग्रीन जोन के अंदर आता है, तभी आपको प्रॉफिट बुक करने लेना है, नहीं तो आपको वेट करना है दो बजे तक। दो बजे तक अगर मार्केट जो है, तो अगर मार्केट कभी भी ग्रीन जोन में जाता है तो आपको बुक कर लेना है ट्रेड। आप ज़्यादा वेट मत करना। अगर ग्रीन जोन में गया है मार्केट तो आप वहीं पे बुक कर लेना प्रॉफिट को, क्योंकि मार्केट वहां से फिर रिवर्स भी आ सकता है और फिर रेड जोन में भी आ सकता है। दो बजे के बाद इस स्ट्रेटजी से निकल जाना होगा आपको, चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि जैसे जैसे दो बजे के बाद जाएगा, जो आपका नीचे वाला रेड वाला जो ट्रायंगल है वो भी बढ़ता रहेगा और ब्लू लाइन थोड़ा थोड़ा करके नीचे जाता रहेगा। अगर दो बजे तक मार्केट वहीं पे रहता है, जो कि बहुत ही रेयर टू रेयर सिचुएशन में होगा, क्लोज कर सकते हो और आपको सिर्फ माइनर लॉस होगा, क्योंकि ब्लू लाइन जो है आपको सपोर्ट करेगा। तो अभी देख लेते हैं कुछ एक्सपायरीज की एग्जाम्पल और कैसे आपको इसको डिप्लॉय करना है। अभी इसको मैं फिफ्टीन मिनट्स करके आगे लेके जाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलरेडी पॉइंट सेवन परसेंट की प्रॉफिट आपको मिल रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा आप रुक सकते हो। यहाँ पे आपको पॉइंट सेवन परसेंट की प्रॉफिट मिल रहा है, आप चाहे तो यहाँ पे निकल सकते हो। मार्केट जो है लगभग आपकी ग्रीन जोन पे ही है। तो फिर से मार्केट नीचे की तरफ देखो, आप यू टर्न लिया है तब भी आप जो है प्रॉफिट में हो। फिर से मार्केट यहीं पे घूम रहा है, बारह बज गया है और यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट यू टर्न लेके अभी जो है वी शेप एक्सपायरी लेके ऊपर बढ़ गया है। तो यहाँ पे मैंने बोला आपको ज़्यादा देर वेट नहीं करना है, आप मैक्सिमम जो है दो बजे तक वेट कर सकते हो। डेढ़ बजे आप देख सकते हो फिर से मार्केट जो है वापस यू टर्न लिया। तो आप देख सकते हो इसमें एक्सपायरी डे में कितनी बार मार्केट ऊपर नीचे गया है। यहाँ पे आपको वन पॉइंट फाइव परसेंट की प्रॉफिट मिल रहा है डेढ़ बजे। यहाँ पे आपको आंख बंद करके निकल जाना है इस स्ट्रैटेजी से। तो अभी एक और एक्सपायरी देख लेते हैं, मार्च ट्वेंटी एट्थ का एक्सपायरी भी देख लेते हैं।
यहाँ पे भी मैं स्पॉट पे बाई कर लेता हूँ, fifty points out of the money sell कर लेता हूँ। कुछ ऐसा आपका ट्रेड बन जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो शुरुआत में मार्केट ने बहुत बड़ा ऊपर की तरफ जंप दिया है। आप चाहे तो यहाँ पे साढ़े ग्यारह बजे ही ट्रेड को क्लोज कर दो। मैं तो कहूँगा कि बहुत ही अच्छा जंप है, तो पॉइंट सिक्स परसेंट लेके यहाँ पे साढ़े बारह बजे आप निकल जाओ इस रेट से। तो आशा करता हूँ ये स्ट्रैटेजी आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको इससे भी बढ़िया प्रीमियम स्ट्रैटेजीज जानना है जो कि वर्किंग पीपल के लिए बहुत ही बढ़िया है, तो आप हमें नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे करते हैं ख़त्म।